So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हो आप सब? आज के वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाला है और कुछ यूनिक होने वाला है। फ्रेंड्स, आपने train में तो कई सारे लोगों ने ट्रैवल करा होगा, जो लोकोमोटिव्स होते हैं train के, जो इंजन्स आप कहा कहते हैं, वो इंजन आपने कई बार देखे होंगे, आपने ट्रैवल करे होंगे train के अंदर। तो बट उसकी आपको कई सारी चीज़ें पता नहीं है, लाइक उसका कितने cc का इंजन होता है। आपने ज़रूर इंजन देखे हैं, बट आपको ये सब चीज़ें नहीं पता है उसका आखिर कितने सिलेंडर इंजन होता है, क्या उसका माइलेज होता है, कितनी उसकी fuel tank capacity होती है, ये सब किसी को नहीं पता है। बट आज के वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा इसी train के इंजन के बारे में, कितना उसका fuel tank capacity होती है, कितना वो माइलेज आपको प्रोवाइड करती है, कितना माइलेज मिलता है। अब ये तो किसी को नहीं पता है कि आप ट्रैवल करते हैं one state to another state या one city to another city, but ये किसी को नहीं पता है कि वो train जो है वो कितना माइलेज दे रही है। तो ये सब चीज़ें मैं आपसे एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि तीन टाइप के जो होते हैं, तीन टाइप आते हैं जो fuel tank capacity होती है train के अंदर, वो तीन टाइप के आते हैं जो इंजन locomotive होते हैं। पहला जो रहता है उसकी टैंक की कैपेसिटी होती है, fuel tank capacity पाँच हज़ार लीटर। दूसरा जो आता है उसकी होती है साढ़े पाँच हज़ार लीटर, और तीसरा जो आता है उसकी होती है छः हज़ार litre fuel tank capacity train की। तो ये तीन टाइप के locomotive आते हैं, इंजन्स आते हैं train के। अब मैं बात कर लेता हूँ कि वो जो इंजन्स होते हैं वो उसकी Cubic Capacity क्या होती है, कितने cc के इंजन्स होते हैं वो, ये भी बात कर लेता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स ये अलग-अलग आते हैं इंजन। सबसे पहले जो जनरली जो locomotive यूज़ होते हैं, जो इंजन यूज़ होते हैं, उसकी अगर मैं Cubic Capacity की बात करूँ, cc को फुल फॉर्म जो है वो Cubic Capacity है। cc कितने cc का इंजन होता है, तो वो होता है एक लाख से लेके डेढ़ लाख cc का इंजन होता है वो। क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता होगा कि पीछे जो इंजन के पीछे कितना लोड होता है, कितने सारे कोचेज होते हैं और उसका लोड वो खींचना पड़ता है इंजन को। तो एक लाख से लेके डेढ़ लाख cc का इंजन होता है, इससे ज़्यादा भी होते हैं, बट जनरली जो यूज़ होता है इंजन पैसेंजर, तो उसके लिए यही यूज़ होता है, एक लाख से लेके डेढ़ लाख cc का इंजन। अब वो कितने सिलेंडर इंजन होता है ये भी आपसे मैं क्लियर कर लेता हूँ। तो वो होता है sixteen cylinder, V sixteen engine होते हैं वो। और बात करूँ तो वो diesel इंजन होते हैं, ओनली diesel, पेट्रोल बिल्कुल भी नहीं होता है, ये आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं रखना है। ओनली diesel इंजन यूज़ होते हैं और V sixteen cylinder engine use होता है। मीन्स उसके अंदर सिक्सटीन पिस्टन, सिक्सटीन सिलेंडर्स होंगे, हर एक सिलेंडर के ऊपर दो वॉल्व होंगे, मीन्स थर्टी टू वॉल्व का वो इंजन है, thirty two valve sixteen cylinder engine. अब मैं आपसे बात कर लेता हूँ कि वो आपको कितना माइलेज देगा, जो train होता है उसका माइलेज कितना होता है, एवरेज कितना होता है। फ्रेंड्स train का माइलेज डिपेंड करता है उसके कोचेस के ऊपर कि कितना उस train के ऊपर लोड है। लाइक अगर आप जो कोच में बैठे हैं, कई बारह रहती है कोचेस, कई पंद्रह रहती है, कई ट्वेंटी फोर कोचेस रहती है, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है वो आखिर कितना लोड कैरी कर रही है उसके ऊपर। बट जनरली जो देखा जाता है वो जो train की कैपेसिटी होती है, जो उसका माइलेज होता है वो होता है वन किलोमीटर, वो भी सिक्स लीटर ऑफ फ्यूल में, यानी छः लीटर फ्यूल में सिर्फ एक किलोमीटर चलेंगी, जो जनरली train की माइलेज होता है हर किसी कोई train का।
वो पैसेंजर हो या फिर जो नॉर्मल trains आती है वो। तो जो देखा जाता है वो सिक्स लीटर में वन किलोमीटर ट्रैवल करती है। मीन्स कितना फ्यूल कंजम्पशन वहाँ होता है, क्योंकि लोड भी उतना होता है। और अगर मैं सुपर फास्ट एक्सप्रेस की बात करूँ, जो सुपर फास्ट trains होती है, उसके अंदर वन किलोमीटर फोर लीटर्स में वो कंप्लीट करती है। मीन्स फोर लीटर में वो वन किलोमीटर कंप्लीट करती है। यानी train को एक किलोमीटर रन होने के लिए चार लीटर फ्यूल कंजम्पशन लगता है और जो दूसरी ट्रेनें हैं उसे छः लीटर लगता है एक किलोमीटर कंप्लीट करने के लिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ऑफ फ्यूल है। सो फ्रेंड, आशा करता हूँ आपको समझ गया होगा आखिर train का क्या है ये कंसेप्ट और क्या इसके माइलेज होता है, क्या cc होता है और कितना Cubic Capacity होती है जो cc Cubic Capacity और कितना इसका fuel tank capacity होती है, ये सब मैंने आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर करा। काफ़ी सारे लोगों को नहीं भी पता होगा कि बट ट्रैवल हर कोई ने करा होगा, बट कोई इतना ध्यान नहीं देता है कि ये क्या है। बट एज अ मैं Mechanical इंजीनियर मैं ये सब चीज़ों पे ध्यान देता हूँ कि कितनी उसकी train तो है, वो इंजन है और इंजन की कितनी कैपेसिटी है उसकी और कितना माइलेज है, ये सब मैं ध्यान देता हूँ। तो मैंने सोचा आपको भी ये शेयर करना चाहिए, आपको भी कुछ नॉलेज देना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय।